नमस्कार, Chanakya IAS Academy में आपका स्वागत है। इस वीडियो का टॉपिक है Fast Radio Burst. हुआ यूं कि 28 अप्रैल को नासा ने आकाशगंगा में एक अद्भुत नजारा देखा। वह नजारा क्या था? नजारा यह था कि रेडियो संकेत या रेडियो सिग्नल्स और एक्सरे मिश्रित एक अल्पकालिक आग की लपट देखी गई। और यह जो आग की लपट देखी गई वह क्या है? वह है Fast Radio Burst. और यह अद्भुत इसलिए है क्योंकि आकाश गंगा में पहली बार Fast Radio Burst को देखा गया। और इस अद्भुत घटना का प्रकाशन नेचर पत्रिका के द्वारा 4 नवंबर को किया गया। अब हम यह देखते हैं कि Fast Radio Burst क्या होता है। तो यह रेडियो तरंगों का एक चमकीला विस्फोट होता है। और अगर इस चमकीले विस्फोट के समयावधि की बात की जाए तो यह विस्फोट मिली सेकेंड में होता है। इस कारण इसकी पहचान संभव नहीं हो पाती और ना ही आकाश गंगा में इसकी सही स्थिति का पता चलता है। सर्वप्रथम इसकी खोज हुई थी 2007 ईस्वी में। अब सवाल यह है कि एफआरबी यानी कि Fast Radio Burst का स्रोत क्या है? तो आकाश गंगा में अप्रैल महीने में जिस एफआरबी को देखा गया उसका स्रोत है शक्तिशाली न्यूट्रॉन तारा जिसे मैग्नेटार कहा जाता है। अप्रैल महीने में आकाश गंगा में देखे गए एफबीआर के स्रोत मैग्नेटार का एक अन्य नाम भी है, वह क्या है? S G R one nine three five plus two one five four या S G R one nine three five. और यह कहां अवस्थित है? यह अवस्थित है वेल्पेकुला तारा समूह में। और पृथ्वी से इसकी दूरी कितनी है? चौदह हजार से इकतालीस हजार प्रकाश वर्ष। अब यह देखते हैं कि आखिर मैग्नेटार क्या होता है। तो देखिए, मैग्नेटार न्यूट्रॉन तारे का ही एक प्रकार होता है। यह एक ऐसा तारा होता है जो अत्यंत संपीड़ित या कंप्रेस्ड होता है और सूर्य की तुलना में अत्यंत विशाल होता है। अगर मैग्नेटार के चुंबकीय शक्ति की बात करें तो इसकी चुंबकीय शक्ति रेफ्रिजरेटर में मौजूद जो चुंबकीय शक्ति होती है उससे 10 ट्रिलियन ज्यादा शक्तिशाली होती है। और सामान्य न्यूट्रॉन तारे की तुलना में मैग्नेटार की चुंबकीय शक्ति हजार गुना ज्यादा शक्तिशाली होती है।
अब एक नजर न्यूट्रॉन तारे पर डालते हैं। तो न्यूट्रॉन तारे का निर्माण तब होता है जब विशालकाय तारे के केंद्र में गुरुत्वाकर्षण बल नष्ट होता है। और यह कब होता है? तब जब कोई तारा अपने जीवन काल के अंतिम अवस्था में होता है। और इसके परिणाम स्वरूप यह है कि न्यूट्रॉन तारे पर वस्तु का भार काफी ज्यादा होता है। जैसे अगर चीनी के एक टुकड़े की बात करें तो वहां पर उसका भार कितना होगा? एक बिलियन टन से ज्यादा, मतलब माउंट एवरेस्ट के वजन से भी ज्यादा। अब मैग्नेटार में देखें क्या है कि मैग्नेटार से कभी-कभी मिली सेकेंड में अत्यंत ऊर्जा युक्त तेज चमक उत्पन्न होती है। और यहां जो यह अत्यंत ऊर्जा युक्त है, अगर उसकी तुलना सूर्य के ऊर्जा से की जाए तो इतनी ऊर्जा को मुक्त करने में सूर्य को लाखों साल लगेंगे। अब आकाश गंगा में जिस एफआरबी की खोज की गई उससे जुड़ी कौन सी प्रमुख संस्थाएं हैं? तो एक नासा की विंड मिशन और survey for transient astronomical radio emission 2, और दूसरा Canadian hydrogen intensity mapping experiment. अब इस अध्ययन का क्या महत्व है? तो देखिए, अध्ययन का यह महत्व है कि अप्रैल महीने से पहले वैज्ञानिकों के समक्ष इस प्रमाण का अभाव था कि एफआरबी मतलब Fast Radio Burst का आखिर स्रोत क्या है। परंतु अब वैज्ञानिकों के पास इस बात का प्रमाण है कि एफआरबी इसका स्रोत क्या होता है? इसका स्रोत होता है मैग्नेटार, मतलब मैग्नेटार से ही एफआरबी विस्फोट होता है। अब इससे संबंधित एक प्रश्न है। प्रश्न है कि मैग्नेटार निम्न में से है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए न्यूट्रॉन तारा, ऑप्शन बी मैग्मा का एक प्रकार, ऑप्शन सी एक उपग्रह, ऑप्शन डी क्षुद्रग्रह। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.